नमस्कार दोस्तों आप है अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भी मैं भी बहुत टाइम बाद वीडियो बना रही हूँ क्योंकि आजकल शोट वीडियो का ट्रेंट चला हुआ है तो चलो यह शोट वीडियो है लेकिन आपके मोटिवेशन के बहुत काम आएगा और यह जो की मैंने घर को डेकरेट करने के लिए रख रखे हैं बजाए की आर्टिफिशल प्लांट के तो इस तरीके से बहुत सारी वराइटी आपके पास अंदर प्लांट रखने के लिए भी जो की हलकी फुलकी संलाइट में चलते भी हैं और दोस्तों देखने में तो इतने तो इस तरीके से आप भी घर के corner को जिंदा plant से सजा सकते हो बजाए कि artificial plant के रखने से artificial plant क्या रखे होते हैं लेकिन हमारा इतना जुडाव नहीं होता हूँ से लेकिन दोस्तों अगर आप इस तरीके से जो की जानदार plant है जिनमें की जान है उनको अगर आप रखते हो तो आपका घर तो सुंदर लगेगा लगेगा आपका जुडाव उनसे होगा और वाक्य में ही वो कोर्नर एक तरह से जिंदा दिल हो जाएगा बजाए कि आर्टिफिचल प्रान रखने के तो इस तरीके से आप भी अपने घर को डेकोरेट करने के ल इस तरह ऐसे कॉर्नर में लखके भी आप प्लांट रखने के बाद उस कॉर्नर की डेकोरेशन कर सकते हो जो की ज़्यादा अच्छी लगती है और मेरा तो देखी लो बहीं जो मैंने कर रखा है तो मैंने बहुत सारे इंडोर प्लांटs रख रखे हैं ज़्यादा तर मैंने पाम के रख रखे हैं, पाम क्योंकि एक तो एवर ग्रीन है और मोसम का कम असर होता है इस पे, तो इस टेम तो ऐसे मोनसून चल रहा है, आप पाम लगा के अपने घर को डेकोरेट भी कर सकते हो, और दूसरा भाई, जहां पे आपको लगता है कि अच्छी खासी सनलाइट और वहां का एरिया भी आप सजा सकते हो, बजाए की वो कोर्नर है या नहीं है, लेकिन वहां पे भी इस तरीके से आप प्लांट रख सकते हो, तो यह जब पिछे खूब गर्मी पड़ी, तब तो हलके फुलके से पत्ती इनकी नोक पे से थोड़ी सी जुलसी गई थी, लेकिन फिर अब जो बरसात का मुसम आया है आप देखो सारे के सारे ठीक चल रहे हैं, और जो पिछे आंदी तुफान में मेरी थोड़ी सी डंडिया बेंट होगी थी, उनको भी मैंने चोप स्टिक और टेप बांध के रहा सिद्धा कर दिया बजाए की काटने के, तो पांसा दिन अगर आप इस तरह कैसे करते हो, तो अगर आपकी भी कोई डंडी मुड़गी है, तो उसको आप ठीक कर सकते हो, पांसा दिन में आप टेप अटा के देखोगे तो वो बिलकोल ठीक निकलेगी, तो इस तरीके से कोई इसकी स्टेम काटने की जरूरत नहीं होती है, हां हलकी दोस्तों, चाहे सुबह हो या शाम हो, फिर आपको अपना घर इतना खूबसूरत लगेगा, शाम हो जाए तो देखो हम कर्टेन वगरा कर देते हैं, लेकिन आपके अंदर अगर प्लांट लगे उत्ते हैं, तो उनसे घर बहुत खूबसूरत लगता है, तो इस तरीके से आ आप भी अपने घर को सजा सकते हो, कोर्नर को सजा सकते हो, और एक बहुत सुंदर भीव आपके घर का बनेगा, जो की पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्यू बेरी मच्च